हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learning Need पर। और जैसा कि कल मैंने आप लोगों को इन्फॉर्म किया था शाम को कि जो 69,000 शिक्षक भर्ती चल रही थी उसमें 31,661 सहायक शिक्षक अध्यापकों की सीट को भरने के निर्देश दिए गए हैं। आज उसकी कुछ डिटेल है, क्योंकि कल की जो प्रोसेस थी उसमें कोई डिटेल नहीं था, कल की न्यूज़ में कुछ डिटेल नहीं थी कि सिलेक्शन किस बेस पे होगा, मेरिट में क्या होगा, जिला आवंटन का क्या होगा, वो सारी चीज़ें आज के न्यूज़पेपर्स में जो है वो क्लियर कर दी गई है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि क्या एग्जैक्टली है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, अच्छा, पिछड़ा आयोग जो है उसने ऑलरेडी रोक भी लगा रखी है, इस बात को भी हम लोगों ने कल देखा था कि इसका कुछ अता पता नहीं है, तो वो सारी चीज़ें भी आज क्लियर हो गई हैं। तो चलिए देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ सामने जो न्यूज़ है, ओवरऑल बाकी चीज़ें नहीं देखते हैं हम, मेन मेन चीज़ देखते हैं। तो ये तो हमें पता है कि उन्होंने निर्देश दिए कि उन्होंने सीएम योगी आदित्यनाथ ने, और बाकी जो प्रोसेस है वो यहाँ पे लिखी है कि कब एग्ज़ाम हुआ था, कितना कट ऑफ लगा था, कब रोक लगी थी, ये सारी चीज़ें हैं। मेन जो चीज़ है वो हम देखते हैं। तो यहाँ पे शिक्षा मित्रों के पदों को छोड़कर बाकी पदों पर होगी भर्ती। तो मेरिट में ऊपर से नीचे के क्रम में नियुक्ति दी जाएगी, यानी यहाँ पे आपको शायद क्लियर दिख नहीं रहा होगा तो मैं पढ़ के बताती हूँ कि बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री सतीश द्विवेदी ने बताया कि 67,000 और ये जितनी सीट्स थी तो ओवरऑल 667 अभ्यर्थियों को मेरिट में से सामान्य, ST, SC और OBC यानी कि सभी कैटेगरी की मेरिट में ऊपर से नीचे के क्रम में 31,661 चयनित किए जाएंगे और उनको नियुक्ति दी जाएगी। यानी कि कुल मिला के मेरिट में ऊपर से नीचे के क्रम में मेरिट बनेगी। अब ये बात यहाँ पे है कि जो लिस्ट जारी हुई थी तो क्या वो एकदम, क्योंकि वो मैंने देखा है बहुत ध्यान से कल उसको देखा, एनालाइज़ किया, तो उसमें ये चीज़ देखा कि उसमें कोई कैटेगरी वाइज जो है लिस्ट नहीं बनी है। वहाँ मैंने काउंट भी किया तो स्टार्टिंग से मैंने 50 काउंट किया तो उसमें करीब 19 जो है जनरल वाले थे और बाकी अदर कैटेगरी के लोग थे 50 में से, फर्स्ट 50 में से, और ऐसे ही पूरी लिस्ट है, यानी कि कैटेगरी वाइज लिस्ट नहीं है, मिक्स्ड है, कंबाइंड है। तो अब ये नहीं समझ में आता है कि जो लिस्ट है ओवरऑल वो एक ही है, उसी में से चूज़ किया जाएगा या फिर कोई अलग से जो है उन, क्योंकि जारी भले नहीं की गई है पर उनके पास तो वो लिस्ट होगी कि कितने जनरल वाले हैं कितने क्या हैं, उनमें से अलग अलग वो चूज़ करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। इसका यहाँ पे फ़िलहाल मेंशन नहीं है, लेकिन कुल मिला के जिनकी हाई मेरिट है उन्हीं का पक्का फ़िलहाल इसमें है। और एक चीज़ और है कि जो बदली हुई कट ऑफ में 8,018 शिक्षा मित्र भी उत्तीर्ण हुए थे। तो यहाँ पे ये तो बताया गया है कि इतने शिक्षा मित्र उत्तीर्ण हुए हैं, क्योंकि जो 31,000 में से अगर लिस्ट ऊपर से नीचे की ओर जाती है तो उसमें स्टार्टिंग के 8,000 तो शिक्षा मित्र ही हैं बेसिकली, तो उनको अलग रखा जाएगा क्योंकि उनके लिए पद रखा गया है या फिर नहीं, ये चीज़ का यहाँ पे फ़िलहाल कोई मेंशन नहीं है। इसके अलावा अन्य पिछड़ा वर्ग जो आयोग है उसने रोक लगा रखी है, ये पेपर में साफ साफ लिखा है, लेकिन ये कहीं पे भी नहीं लिखा है कि रोक के बावजूद ये प्रक्रिया जो बढ़ाने के लिए कही जा रही है तो क्या होगा, कैसा होगा या नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ है कि हम करेंगे तो वो सब कुछ ठीक है, पर एक रोक लग रखी है, है ना। हमेशा की तरह ये एक चीज़ पॉइंट जो है उसको स्पेशली लिखा गया है कि अन्य पिछड़ा वर्ग जो है उसकी ये रोक लगी हुई है यहाँ पे। अब बात करते हैं कि जिला आवंटन प्रभावित होगा या नहीं होगा, तो बिल्कुल चलिए देख लेते हैं यहाँ पे। सो एक और न्यूज़ जो यहाँ पे है उसमें जिला आवंटन के बारे में जो है बताया गया है। बाकी सारी न्यूज़ सबको सेम है तो हम यहाँ पे नहीं देख लेते हैं। मेन है कि बदलेंगे ज़िले, यानी कि ज़िला अब बदल सकता है जितने भी लोगों को जो आवंटित होगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अब जो है पहले जो है वो ज़िला आवंटन जो हुआ था वो 67,867 अभ्यर्थियों के मतलब सापेक्ष हुआ था। अब जो है 31,661 कैंडिडेट्स जब सेलेक्ट कर लिए जाएंगे तो उनके सापेक्ष जिला आवंटन होगा। तो कहीं ना कहीं जिला जो है अब वो बदल सकता है जिसका जो भी रहा हो, तो बहुत ही संभावना है कि जिला बदल जाएगा और आधे से भी ज़्यादा अभ्यर्थी जो है वो प्रतीक्षारत किए जाएंगे। कब तक ये प्रतीक्षारत रहते हैं या हमेशा प्रतीक्षारत रह जाते हैं इस फिलहाल कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि पिछले 2 वैकेंसीज से हम यही सारी चीज़ें देख रहे हैं, झेल रहे हैं। तो चीज़ें अब दिखने लगी हैं कि क्या कैसा है। फ़िलहाल ये प्रोसेस हो पाएगा क्योंकि यहाँ पे पिछड़ा वर्ग आयोग का जो है रोक है, हो पाएगा नहीं हो पाएगा ये सारी चीज़ें अभी क्लियर नहीं है। फ़िलहाल जो कल एक आदेश जारी हुआ था उसको लेके तमाम डिटेल्स जो है वो आज के न्यूज़पेपर में क्लियर कर दी गई हैं। सो जिन लोग भी इस वैकेंसी में इन्वॉल्व हैं उनको ये सारी चीज़ें पता भी होनी चाहिए। सो खैर, thanks for watching, keep studying and जो कुछ भी होगा देखते हैं। Bye bye.